नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। इससे पहले भी हमने एक हिमाचल प्रदेश Current Affairs पर वीडियो अपलोड की है। उस वीडियो का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। उस वीडियो में हमने अक्टूबर महीने से लेकर जनवरी 2022 तक के Current Affairs को डिस्कस किया है हिमाचल प्रदेश के। इस वीडियो में हम अगस्त, सितंबर और जनवरी महीने के जो क्वेश्चन बाकी रह गए थे उसको हम डिस्कस करने वाले हैं। यानी कि इन दोनों वीडियोस को पढ़ लेने के बाद, इन क्वेश्चंस को कर लेने के बाद आपके अगस्त से लेकर जनवरी 2022 तक के हिमाचल प्रदेश के Current Affairs अच्छे तरीके से आपके कवर हो जाएंगे, यानी कि छः महीने के। तो आज का देखिए पहला प्रश्न ये है कि हिमाचल प्रदेश का प्रथम सूचना प्रौद्योगिकी स्मार्ट वन कहाँ पर बनाया जा रहा है। इस प्रश्न का देखिए राइट आंसर रहेगा नालागढ़। क्या रहेगा इस प्रश्न का राइट आंसर? नालागढ़। नेक्स्ट प्रश्न है कि हिमाचल प्रदेश का पहला मड हाउस संग्रहालय कहाँ पर बनाया गया है? तो ये बनाया गया है केलांग, और केलांग कहाँ पर है? लाहौल स्पीति में, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न है कि ऑनलाइन पर्ची सिस्टम शुरू करने वाला देश का पहला चिकित्सा संस्थान कौन बना? तो इसका जो राइट आंसर है वो है क्षेत्रीय अस्पताल कुल्लू। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सरकार की विकास में जन सहयोग योजना में कौन सा नया कार्य जोड़ा गया है? तो इसमें नया कार्य जो जोड़ा गया है वो है सोलर स्ट्रीट लाइटें लगाना। इससे पहले क्या इसका काम रहता था कि पक्के रास्ते बनाना, जो सड़कें वगैरह, सामुदायिक भवनों का निर्माण करना। अब इसके साथ और क्या कार्य जोड़ दिया गया है? सोलर स्ट्रीट लाइटें लगाना। नेक्स्ट प्रश्न है कि हिमाचल प्रदेश के कितने शहरों में केबल कार सेवा शुरू की जा रही है? तो तेरह। हिमाचल प्रदेश के किस जिले में बुनकर सेवा एवं डिजाइन संसाधन केंद्र की स्थापना की जाएगी? तो ये की जाएगी कुल्लू में। नेक्स्ट प्रश्न है, देवमित्र तिवारी का संबंध किस खेल से था? इनका हाल ही में निधन हुआ है और जे अंतर्राष्ट्रीय ख्याति प्राप्त मंडी जिले से जो एक फुटबॉलर हैं, तो इसका जो राइट आंसर है इस प्रश्न का वो है फुटबॉल से। धौला सिद्ध पावर प्रोजेक्ट ऑलरेडी मैं आपको बता चुका हूँ कि ये ब्यास नदी पर बनने वाला है, कहाँ पर? हमीरपुर डिस्ट्रिक्ट में, और ये हमीरपुर का पहला पावर प्रोजेक्ट भी होने वाला है, बिजली घर होने वाला है। और ये बनाया किसके द्वारा जा रहा है, कौन इसके पीछे जो संस्था वो है सतलुज जल विद्युत निगम। सतलुज जल विद्युत निगम, क्योंकि ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि ये वाली पावर प्रोजेक्ट के पीछे कौन सी बॉडी लगी हुई है, कौन सी इसके पीछे पावर कॉरपोरेशन है, तो ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं। नेक्स्ट है कि हिमाचल प्रदेश के किस पुलिस अधिकारी को medal for excellence in investigation award दिया जाएगा? तो इंस्पेक्टर किरण वाला। नेक्स्ट है, हिमाचल गौरव सम्मान किसे प्रदान किया जाएगा? जे पंद्रह अगस्त को दिए गए थे अवार्ड 2021 में। तो जे सूबेदार संजय कुमार, आपको पता है बिलासपुर से हैं, सूबेदार बलवंत सिंह, करतार सिंह सोंखले, इनको जे दिया जाएगा। नेक्स्ट है कि वर्ष 2021 में खुम्ब उत्पादन में हिमाचल प्रदेश का देश भर में कौन सा स्थान रहा? तो पांचवां स्थान रहा, पहले स्थान पर ओडिशा रहा। आपको देखिए पीडीएफ भी मिल जाएंगे, पीडीएफ का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। इससे पहले वाले वीडियो का जो पीडीएफ था, क्वेश्चंस में जो डिस्कस किए थे, उसका मैं आपको लिंक पीडीएफ का उसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करवा दूंगा। नेक्स्ट है कि हिमाचल प्रदेश के किस शिक्षक को राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा? कमल किशोर।
नेक्स्ट है कि हिमाचल प्रदेश के किस महिला क्रिकेट खिलाड़ी को भारतीय क्रिकेट टीम में शामिल किया गया है? तो रेणुका सिंह आपको पता ही होगा, ठीक है। नेक्स्ट है कि हिमाचल प्रदेश सरकार द्वारा शुरू की जा रही बालिका जन्म उपहार योजना के तहत बालिका के जन्म के समय कितने रुपए की एफडीआर की जाएगी? तो ये की जाएगी इक्यावन हज़ार की और ये मिलेगी अधिकतम दो बालिकाओं के जन्म पर, ठीक है। देखिए योजनाओं पर मैं आपको अलग से सारी योजनाओं में आपके साथ डिस्कस करने वाला हूँ। नेक्स्ट है हिमाचल प्रदेश की छात्रावास सुविधा योजना के तहत पंजीकृत भवन एवं सनिर्माण कामगार के बच्चों को किसी भी छात्रावास में रहने पर खाने का खर्च वहन करने के लिए कितनी राशि दी जाएगी? तो अधिकतम बीस हजार रुपये। नेक्स्ट है हिमाचल प्रदेश के किस क्षेत्र के धाम की जीआई टैगिंग होगी और धाम बनाने की विधि का पेटेंट किया जाएगा? तो ये है मंडी क्षेत्र या मंडियाली धाम, ठीक है। तो ये भी आप याद रखेंगे, सारे ही क्वेश्चन महत्वपूर्ण है। हिमाचल प्रदेश विश्वविद्यालय में अध्ययन कर रही किस छात्रा को हिमाचल के लिए भारत निर्वाचन आयोग द्वारा यूथ आइकन बनाया गया है? तो ये मुस्कान है और ये क्या है, ये दृष्टि बाधित है, ठीक है। नेक्स्ट है 804 मेगावाट की प्रस्तावित जंगी थोपन परियोजना हिमाचल प्रदेश के किस जिले में प्रस्तावित है? तो किन्नौर जिले। नेक्स्ट है जाला देवी मंदिर हिमाचल प्रदेश के किस जिले में है जहां आसमानी बिजली गिरने से मूर्तियां खंडित हो गई? तो बिलासपुर। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, चंबा जिले के खिलाड़ी वरुण शर्मा का संबंध किस खेल से है? तो हॉकी से है। नेक्स्ट है हिमाचल प्रदेश के, देखिए ये क्वेश्चन महत्वपूर्ण क्यों आपको पता कि जो ओलंपिक हुए थे उस टीम का जो हिस्सा थे। हिमाचल प्रदेश के किस स्थान में मेडिकल डिवाइस पार्क स्थापित करने के लिए केंद्र सरकार ने मंजूरी दी? तो नालागढ़ में। हिमाचल प्रदेश का पहला हाइड्रो कॉलेज कहाँ स्थापित किया गया है? तो बिलासपुर। नेक्स्ट है हिमाचल प्रदेश सरकार के शहरी विकास निदेशालय के माध्यम से चलाई जा रही अटल श्रेष्ठ योजना के तहत 2021 में किए कार्यों के लिए कौन सा जिला परिषद प्रथम स्थान पर रहा? तो नाहन नगर परिषद और एक करोड़ रुपए की राशि दी जाती है, ठीक है, नाहन नगर परिषद। नेक्स्ट है हिमाचल प्रदेश के किस प्रगतिशील किसान को हिमाचल का पहला फ्लावर एम्बेसडर चुना गया? तो सुनील कुमार। आप मुझे बताइए कि हिमाचल प्रदेश की पहली फूल मंडी कहाँ पर बनाई गई है? ये क्वेश्चन हम डिस्कस कर चुके हैं इससे पहले वाली वीडियो में। तो इसका तो आंसर है सुनील कुमार। प्रदेश के किस जगह में हाई एल्टीट्यूड स्पोर्ट्स सेंटर बनाया जाएगा? तो काजा लाहौल स्पीति। और काजा में ही क्या था, इलेक्ट्रिक वाहनों को चार्जिंग करने वाला का सबसे ऊंचाई पर स्थित पावर स्टेशन भी है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 26, हिमाचल प्रदेश और हरियाणा सरकार के मध्य किस बांध के निर्माण के लिए समझौता ज्ञापन स्थापित किया गया है? तो आदि बद्री बांध। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ठियोग के किस युवा को इंटरनेशनल आइकॉन अवार्ड 2022 से सम्मानित किया गया? तो ये है हर्ष कंवर। नेक्स्ट है हिमाचल प्रदेश में अब किन सॉरी अब किन तीन दुर्लभ जानवरों की प्रजाति की पहली बार गणना की जाएगी? तो ये कौन कौन से हैं? आईवैक्स, भूरा और लाल भालू, ठीक है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 29, हिमाचल प्रदेश स्वर्ण जयंती सुपर हंड्रेड योजना के अंतर्गत विद्यार्थियों को कोचिंग के लिए कितनी धनराशि दी जाती है? तो एक एक लाख रुपए दिए जाते हैं। हिमाचल प्रदेश इलेक्ट्रिक वाहन नीति 2022 के तहत 2025 तक कितने प्रतिशत इलेक्ट्रिक वाहनों के पंजीकरण का लक्ष्य रखा गया है? तो 15 प्रतिशत। नेक्स्ट है, कांगड़ा जिले के किस शिक्षक का चयन साराभाई राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्कार के लिए हुआ है? तो सुनील धीमान। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जूनियर महिला तलवारबाजी विश्व कप 2022 में हिमाचल प्रदेश से किसका चयन हुआ है? तो ये है शिक्षा बलोरिया। शिक्षा बलोरिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, और देखिए ये कहाँ से है? ये कांगड़ा से हैं। हिमाचल प्रदेश के बावनवें पूर्ण राज्यत्व दिवस पर राज्य स्तरीय समारोह कहाँ पर आयोजित किया गया? तो जिला सोलन के ठोडो मैदान में। हिमाचल प्रदेश में वर्तमान में कुल कितनी पंचायतें हैं? तो तीन हज़ार छः सौ पंद्रह। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी फाइव, हाल ही में ओलंपिक विजेता हॉकी टीम के पूर्व कप्तान चरणजीत सिंह का निधन हो गया, उनका संबंध हिमाचल के किस जिले से है? तो ऊना जिले से। और इन्होंने उन्नीस सौ चौंसठ में देखिए जो ओलंपिक हुए थे, टोक्यो ओलंपिक, उसमें जो भारत की हॉकी टीम थी उसके जो कप्तान थे और भारत ने तब गोल्ड मेडल जीता था। नेक्स्ट है कि भारत रत्न अटल बिहारी वाजपेयी शिखर साहित्य सम्मान 2018 से किसे सम्मानित किया गया? देखिए 2018 के लिए पुरस्कार 2022 में दिए गए हैं, तो डॉक्टर ओ सी हांडा को। और 2017 के लिए किसे दिया गया है? तो आचार्य केशव शर्मा को। नेक्स्ट है कि लाडली फाउंडेशन द्वारा किसे ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया? तो एच ए एस ओशिन शर्मा को। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट है, जिला कांगड़ा की ओजस्वी राणा को ऑस्ट्रेलिया में किस कार्य के लिए युवा वैज्ञानिक पुरस्कार 2021 मिला? तो कैंसर और अल्जाइमर रोगियों पर पदार्थों के प्रभाव पर, देखिए रोगियों पर पेय पदार्थों के प्रभाव पर अनुसंधान के लिए, ठीक है, तो ये होगा जहाँ पर। नेक्स्ट है कि मंडी में तैयार हो रहे भव्य शिव धाम में हिमाचल की किन भवन निर्माण शैलियों का भी प्रयोग हो रहा है? तो कौन कौन सी? काष्ठ कुणी और मंडी की कलम चित्रशैली, मंडी कलम चित्रशैली, ठीक है। काष्ठ कुणी में क्या होता है कि इस, इसमें सीमेंट का उपयोग नहीं किया जाता, सिर्फ लकड़ी का ही इस्तेमाल होता है। नेक्स्ट और अंतिम क्वेश्चन है, चौबीसवें राष्ट्रीय ई गवर्नेंस सम्मेलन में किसे राष्ट्रीय ई गवर्नेंस रजत पदक से सम्मानित किया गया? तो बद्दी पुलिस को सम्मानित किया गया है। तो ये थे देखिए चालीस क्वेश्चन थे, अगस्त, सितंबर और जनवरी महीने के भी इसमें कुछ क्वेश्चन थे। तो आपको दोनों वीडियोस देखनी है, इससे पहले वाले भी Current affairs की जिसमें हमने चार महीने के डिस्कस किए, इसमें दो महीने के, यानी कुल मिलाकर हमने छः महीने के हिमाचल प्रदेश के Current affairs को डिस्कस कर लिया। इसका आपको पीडीएफ मिल जाएगा, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही, और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आपने शेयर करना है ताकि और भी जो हिमाचल प्रदेश के कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उनको भी इन क्वेश्चंस का लाभ मिल सके, इन वीडियोस का फ़ायदा मिल सके।